उन्होंने महिला सुरक्षा पर सवाल भी खड़े किए। उन्होंने अंकिता भंडारी की याद दिलाई और उन्होंने उन्होंने पूछा भी मंच से कि भाई वो वीआईपी आखिर कौन है जिसके लिए अंकिता को जान तक देनी पड़ गई। त्रिवेंद्र जी सीनियर नेता हैं, लेकिन हमारे चचा फेल हैं, ये मैं कहना चाहूंगा, क्योंकि चचा ने हमारे कुछ haridwar जिले के लिए तो कुछ किया नहीं है। सब युवा आज बड़ी आज भरी निगाह से राहुल गांधी जी की ओर देख रहा है, प्रियंका गांधी जी की ओर देख रहा है, Congress की ओर देख रहा है और निश्चित रूप से Congress जो है उनको रोजगार देने का काम करेगी।
आपके जो प्रतिद्वंदी यहाँ से हैं Umesh Kumar हैं, वो हम देख रहे हैं कि वो तो आपके पिताजी की फोटो वायरल कर रहे हैं narendra modi के साथ पुरानी, तो उसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे?
थे तो वो युवाओं में, बुजुर्गों में, महिलाओं में, सब में बहुत जोश है। हमारे कार्यकर्ता पूरे जोश से भरे हुए हैं, नेता जोश से भरे हुए हैं।
रुड़की विधानसभा क्षेत्र में आज प्रियंका गांधी पहुंची थी, उन्होंने एक बड़ी रैली को संबोधित किया और भारी संख्या में यहाँ पर आज जनता यहाँ पर एकत्रित हुई है, यहाँ की पूरे haridwar Loksabha क्षेत्र की। अब प्रियंका गांधी की इस रैली के बाद, संबोधन के बाद, यानी जो भाषण उन्होंने दिया है, जो मुख्य बिंदु उनके रहे, इस पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ यहाँ पर हैं haridwar Loksabha से Congress के प्रत्याशी हैं, Harish Rawat के बेटे भी हैं वीरेंद्र रावत जी। बहुत बहुत स्वागत आपका।
धन्यवाद।
वीरेंद्र जी, जिस तरह से हम देख रहे हैं प्रियंका गांधी आज आई हैं, बहुत ही जोश और उत्साह के साथ उन्होंने कई सारे बिंदुओं पर भाषण अपना दिया है, तो आपको लगता है कि उनके आने से Uttarakhand में खासकर haridwar Loksabha क्षेत्र की जो कार्यकर्ता यहाँ के हैं उनमें एक जोश देखने को मिलेगा?
निश्चित रूप से कल से ही सब लोगों को बड़ा बेसब्री से इंतजार था और प्रियंका जी आई, उन्होंने मुझे आशीर्वाद दिया और जो आशीर्वाद वचन में उन्होंने कहा, उन्होंने महिलाओं के विषय में बहुत सारी बातें कही, बहुत सारी योजनाएं गिनाई कि हम लोग जो हैं गरीब महिलाओं को साला साल भर में एक लाख रुपए उनके खाते में देने का काम करेंगे ताकि महिलाएं खुद के पैर पर खड़ी हो सकें। और उन्होंने महिला सुरक्षा पर सवाल भी खड़े किए, उन्होंने अंकिता भंडारी की याद दिलाई और उन्होंने उन्होंने पूछा भी मंच से कि भाई वो वीआईपी आखिर कौन है जिसके लिए अंकिता को जान तक देनी पड़ गई। आखिर वह भाजपा की डबल इंजन सरकार बता क्यों नहीं पा रही है। और उन्होंने महिलाओं महिला आरक्षण पर भी बात करी कि भाजपा ने किस तरह से बेवकूफ बनाने का काम किया, जबकि आज ये समझिए चपरासी से लेकर राष्ट्रपति तक भाजपा का भाजपा की सरकार है, केंद्र में बहुमत है, उन्होंने बिल भी पास किया, लेकिन जब सब कुछ हो गया तो आप 2024 में क्यों नहीं लागू किया उसको? ये सवाल आज जन महिलाओं के मन में है। अब वो 2029 से लागू होगा, वो भी किसकी सरकार बनेगी, क्या बनेगी, तो भविष्य के गर्भ में आपने मिठाई दिखा के हटा ली, ये किया उन्होंने औरतों के महिलाओं के साथ धोखा किया।
और
अच्छा, प्रियंका गांधी ने एक और बात कही कि जो स्नातक पास हैं उनके लिए एक लाख रुपए मिलेगा, तो ये समझना चाहेंगे थोड़े से, क्योंकि युवाओं के लिए एक बहुत बड़ी घोषणा है ये, Congress की गारंटी वो कह रही थी, तो ये एक लाख ही सालाना है, मतलब क्या किस तरीके से मिलेगा?
ये हम लोग उनको जो बेरोजगार हैं अप्रेंटिसशिप हम लोग देंगे, उसके तहत हम जो है उनको एक लाख रुपए सालाना देने का काम करेंगे, ताकि जो बेरोजगार है वो अपने घर वालों पर बोझ ना बन सके। क्योंकि बहुत हर परिवार आजकल सब जो है मेडिकल इंजीनियरिंग कराते हैं। अब इंजीनियरिंग में कितना खर्चा होता है आप भी जानते हैं। इंजीनियरिंग करने के बाद लड़का अगर घर बैठा रहे खाली तो माँ बाप के दिल पर क्या गुजरती है आप बहुत बेहतर समझ सकती हैं। और जो है Congress जो है युवाओं में जो निराशा फैली हुई है उस निराशा से उनको बाहर निकालने का काम करेगी। और 25 से 30 लाख पद जो केंद्र में खाली पड़े हुए हैं, अकेले अस्सी हजार तो हमारे राज्य में ही खाली पड़े हुए हैं और सभी राज्यों में इस तरह से बहुत सारे पद हैं जो खाली पड़े हुए हैं। ये तो डबल इंजन की सरकार है, इनकी नीयत ही नहीं है लोगों को काम देने की, रोजगार देने की। अगर चाहते तो दे सकते थे, लेकिन सब युवा आज बड़ी आज भरी निगाह से राहुल गांधी जी की ओर देख रहा है, प्रियंका गांधी जी की ओर देख रहा है, Congress की ओर देख रहा है और निश्चित रूप से Congress जो है उनको रोजगार देने का काम करेगी।
Uttarakhand में अगर हम Congress को देखते हैं तो कहीं ना कहीं थोड़ा सा तितर बितर देखते हैं, और आज लेकिन हम मंच पे लगभग मतलब ज्यादातर दिग्गजों को एक साथ यहाँ पर देखा है, तो प्रियंका गांधी के आने से एक एकजुटता भी नजर आई है।
Congress एकजुट है और प्रियंका जी के आने से उसको और ज्यादा बल मिला है और सभी हमारे बड़े नेता आज मंच पर मौजूद थे मुझे आशीर्वाद देने के लिए और सबने भरपूर आशीर्वाद भी दिया और सब लोग जो है काम पर लग गए हैं और सब लोग जो है जनता के बीच में जा रहे हैं और हमारे पांचों के पांचों Loksabha कैंडिडेट्स के लिए काम कर रहे हैं और उनको जिताने का काम करेंगे।
और आपके जो प्रतिद्वंदी यहाँ से हैं Umesh Kumar हैं, वो हम देख रहे हैं कि वो तो आपके पिताजी की फोटो वायरल कर रहे हैं narendra modi के साथ पुरानी, तो उसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे?
अब वो स्ट्रिंग मास्टर हैं, कुछ भी कर सकते हैं। कल क्या किसकी वीडियो वो वायरल कर दें, क्या कर दें, भगवान ही जानता है। लेकिन जनता अब उनके सब चीजों को देख चुकी है और उनका नाम ही स्टिंग मास्टर रख दिया है। इसलिए आज उनका डर तो इतना जनता में बैठ गया है कि लोग जो है आसपास जाना भी पसंद नहीं कर रहे हैं।
त्रिवेंद्र रावत के बारे में क्या ख्याल है?
त्रिवेंद्र जी सीनियर नेता हैं, लेकिन हमारे चचा फेल हैं, ये मैं कहना चाहूंगा, क्योंकि चचा ने हमारे कुछ haridwar जिले के लिए तो कुछ किया नहीं है। आज जनता उनसे पूछ रही कि जब आप पौने चार साल मुख्यमंत्री रहे, आपने सिवाय कोरी घोषणा करने के कुछ नहीं किया, तो अब एमपी बन के आप क्या करेंगे?
ना तो उनके पास कोई एजेंडा है ना कुछ है, तो वो जनता को फेस भी नहीं कर पा रहे हैं।
अच्छा, स्टार प्रचारकों में आपकी जो haridwar Loksabha क्षेत्र है और किस किस के आने की उम्मीद हम कर सकते हैं?
आ, बहुत से स्टार प्रचारकों की लिस्ट गई है और हमने कई लोगों के लिए निवेदन किया है, जल्द हमारे और भी स्टार प्रचारक आएंगे। लेकिन जब हमारी सुपरस्टार आ गई तो और
आपको क्या लग रहा है, मतलब उनके आने के बाद आप किस तरह का कुछ परिवर्तन फील कर रहे हैं, कोई जोश उत्साह कार्यकर्ताओं में देख रहे हैं?
बहुत जबरदस्त उत्साह है। जब आ, मैं मोंट फोर्ट से निकल के बाहर आया तो राह में लोग खड़े थे और बिल्कुल सब प्रियंका जी को जो है नमस्कार करने के लिए बहुत जबरदस्त जोश मुझे देखने को मिला। और जब मंच पर पहुंची तो इतना बड़ा हुजूम और इतना बड़ा शोर था कि मुझे बार बार हमें ही चुप कराना पड़ा। जिंदाबाद जिंदाबाद के नारे थे। तो वो युवाओं में, बुजुर्गों में, महिलाओं में, सब में बहुत जोश है। हमारे कार्यकर्ता पूरे जोश से भरे हुए हैं, नेता जोश से भरे हुए हैं। और जो उन्होंने भाषण दिया और जो पब्लिक से कनेक्ट किया, उससे वो उत्साह और दुगना हो गया। और कल से आप देखिएगा उत्साह से लबरेज हमारे युवा और हमारे कार्यकर्ता जो हैं वो गांव-गांव, घर-घर निकल के Congress के पक्ष में माहौल बना रहे हैं और माहौल तो बन गया है, अब उसको वोट के रूप में परिवर्तित करने का काम करेंगे।
बहुत बहुत धन्यवाद वीरेंद्र जी।
Thank you.
ये थे हमारे साथ haridwar Loksabha क्षेत्र से Congress के प्रत्याशी वीरेंद्र रावत जी, जिनसे हमने बातचीत की। उन्होंने कहा कि प्रियंका गांधी के आने से यहाँ पर Congress में एकजुटता, साथ साथ यहाँ के कार्यकर्ता में काफी जोश और उत्साह यहाँ पर देखने को मिल रहा है। रुड़की से Uttarakhand Tak के लिए सरिता तिवारी की रिपोर्ट।